हेलो गाइस, मैं आर डी यादव आप सभी लोगों का नॉलेज etude में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम idiom phrase के सीरीज़ के एक नए पार्ट का डिस्कशन करेंगे। तो इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे इस सेशन को लाइक करिए और अपने दोस्तों तक इसे शेयर करिए, और नोटिफिकेशन और अपडेट के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। तो आज का पहला इडियम है through thick and thin. Through thick and thin means होता है under all conditions, no matter how challenging और डिफ़िकल्ट, अर्थात अच्छे या बुरे समय में अपने काम में डटे रहना, चाहे कोई भी कंडीशन हो, चाहे डिफ़िकल्ट, कितनी भी डिफ़िकल्ट सिचुएशन हो या कितना भी चैलेंज आए, तब पर भी हर परिस्थिति में जो है अपने मार्ग पर डटे रहना, अपने लक्ष्य के लिए डटे रहना। थ्रू थिक एंड थिन, यह इडियम जो है वर्ष 1300 में अंकित हुआ था, उस समय जब इंग्लैंड के ज़्यादातर भाग जंगलों से घिरा था। तो जब हम जंगल के अंदर जाते हैं तो कुछ क्षेत्र बहुत घना होता है, अर्थात बहुत थिक होता है और हरा भरा होता है, जबकि कुछ क्षेत्र कम घने होते हैं, अर्थात थिन होता है और आसानी से जंगल को पार किया जा सकता है। तो, तो थ्रू थिक एंड थिन अर्थात घने जंगलों में और कम घने जंगलों में, यानी हर तरह के जंगलों से हम पार करके निकल सकते हैं आगे, अर्थात चाहे जंगल घना हो चाहे घना ना हो, हम जंगल को पार कर सकते हैं। तो यहाँ जंगल का तात्पर्य जो है मुसीबत से है, अर्थात कैसी भी मुसीबत आए हम अपने मार्ग में आगे बढ़ते रहेंगे। इस तरह से आप रीड कर सकते हैं इसकी मीनिंग को। आगे देखते हैं throw a spanner. Throw a spanner means होता है a road block that prevents an activity from succeeding, अर्थात मार्ग का रोड़ा, एक मार्ग का रोड़ा, यानी किसी के रास्ते में जो रोड़ा जो अटक जाता है, रोड़ा अटकना मतलब बाधा पड़ना, अर्थात मार्ग में कोई भी रोड़ा आए या कोई भी बाधा आए और वो काम को क्या करे, रोके सफल होने के लिए, अर्थात मार्ग में पड़ने वाला या कार्य में पड़ने वाला ऐसा, ऐसी बाधा जो उस कार्य को करने से रोके। हम कह सकते हैं कि किसी काम में बाधा पहुंचना। तो थ्रो अ स्पैनर, स्पैनर क्या होता है, ये टूल होता है जिसे हम रेंच भी बोलते हैं।
ठीक, ये होता है टूल जिससे जो है हम नट बोल्ट वगैरह कसते हैं। ठीक, तो ये होता है स्पैनर। तो थ्रो अ स्पैनर, मान लीजिए कि कोई व्हील है या कोई गाड़ी का पहिया है, वो गाड़ी चल रहा है और उसके व्हील के बीचों बीच अगर हम स्पैनर लगा दें, स्पैनर को ऐसे लगा दें तो क्या होगा, वो व्हील जो है नहीं चल पाएगी, वो रुक जाएगा, अर्थात उसका जो आगे बढ़ने का प्रोसेस है वो रुक जाएगा। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि व्हील को आगे बढ़ने से रोकना, अर्थात किसी भी प्रक्रिया को या किसी भी काम को आगे बढ़ने से रोक देना, जिस तरह से इस व्हील को आगे बढ़ने से रोक दिया गया है। या हम कह सकते हैं कि टांग अड़ाना, किसी के काम में टांग अड़ाना। अगला है थ्रो कोल्ड वाटर ऑन। इसका मतलब होता है डिस्करेज और try to prevent a plan, अर्थात किसी योजना को हतोत्साहित कर देना, उस योजना को रोक देना। फ्रॉम बीइंग कैरिड आउट, उस योजना को पूरा होने से या उसको सफल होने से रोक देना। या बी अनएंथुजियास्टिक अबाउट समथिंग, या किसी चीज़ के बारे में अनुत्साहित होना, उत्साह की कमी होना। कुल मिला के हम, हम कह सकते हैं कि किसी योजना पर पानी फेरना। जैसे कि इडियम से ही आप समझ पा रहे होंगे कि थ्रो कोल्ड वाटर ऑन, अर्थात किसी चीज़ पर ठंडा पानी फेंक देना, ठंडा पानी फेंक देना यानी किसी चीज़ पर पानी फेर देना। जैसे कि हिंदी के मुहावरा है कि कहते हैं ना कि, कि किसी की योजना पर पानी फिर गया, तो पानी फिर जाना मतलब योजना बर्बाद हो जाना। अगला देखते हैं थ्रो डाउन द गॉन्टलेट या ग्लव। इसका अर्थ होता है डिक्लेयर और इशू ए चैलेंज, अर्थात चुनौती देना, किसी को चुनौती देना। गॉन्टलेट क्या होता है? गॉन्टलेट जो होता है ये दस्ताना होता है। तो एंशियंट टाइम में रोमन, खासकर रोमन एम्परर, रो, रोमन के जो सैनिक होते थे उन लोग क्या करते, एक विशेष प्रकार के दस्ताने पहनते थे जिसे बोलते हैं गॉन्टलेट। ये लोहे का या धातु का बना हुआ दस्ताना होता था। तो इसको योद्धा जो है युद्ध में, युद्ध क्षेत्र में जब जाते थे लड़ने के लिए तो वो पहनते थे। तो थ्रो डाउन द गॉन्टलेट मतलब होता है कि किसी को चुनौती देना, मतलब अपना दस्ताना उसने निकाल के फेंक दिया कि चलो मैं, जैसे लोग कहते हैं ना कि आ, जब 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 कोई लड़ने के लिए आता है तो अपने हाथ की स्लीव आस्तीन को ऊपर कर लेता है, चैलेंज देने के लिए चलो मैं लड़ने के लिए तैयार हूँ। उसी तरह से जब कोई किसी को चैलेंज करता है सैनिक तो अपने दस्तानों को फेंक देता है, दस्ताने फेंक कि, कि मैं बिना दस्ताने के ही तुमसे लड़ूंगा, चलो आगे आओ मैं तुमसे लड़ने को तैयार हूँ, और अपने दस्ताने को निकाल के फेंक दिया कि मैं तैयार हूँ, दस्ताने को मैं निकाले, चलो मैं ऐसे लड़ता हूँ तुमसे। तो थ्रो द गॉन्टलेट या ग्लव मिस होगा किसी को चुनौती देना।
या इसको ऐसे समझ सकते हैं कि मान लीजिए दो सैनिक हैं, दोनों में से एक सैनिक ने उसके उसके पैर में उसके दस्तानों को निकाल के फेंक दिया, मतलब उसने इसको अपमानित कर दिया, दस, क्योंकि उसके दस्तानों को निकाल के उसके पैरों में फेंक दिया उसने। तो अगला सैनिक होगा उससे बदला लेगा कि तुमने मुझे अपमानित किया, मैं इस अपमान का बदला लूँगा। तो इस तरह से भी आप रिलेट कर सकते हैं मीनिंग से इसको। अगला इडियम है throw dust in one's eyes, अर्थात किसी की आँख में धूल झोंकना। तो किसी की आँख में धूल झोंकना मतलब क्या होता है, किसी को धोखा देना। तो ये इडियम तो आपने कई बार सुना होगा, हिंदी का मुहावरा बहुत पॉपुलर मुहावरा है, किसी की आँख में धूल झोंकना। इसको हम अक्सर आम बोलचाल की भाषा में प्रयोग करते हैं इस इडियम का। इसका मतलब होता है टू मिसलीड समवन, अर्थात किसी को मिसलीड करना, अर्थात किसी को जो है उसके मार्ग से भटका देना, या make fool of someone somebody, या किसी को बेवकूफ़ बनाना। अगला है और throw in the towel. Throw in the towel means होता है टू एडमिट डिफीट और फेलियर, अर्थात हार स्वीकार कर लेना। यह इडियम जो है ये बॉक्सिंग गेम से आया है, इसकी ओरिजिन बॉक्सिंग से है, बॉक्सिंग से है। तो बॉक्सिंग गेम में क्या होता है, जो ट्रेनर होते हैं या जो मैनेजर होता है जो उस बॉक्सिंग के गेम को आ, फाइट को ऑर्गेनाइज करता है, तो वो क्या करता है, फाइट को रोकने तथा हार को स्वीकार करने के लिए टॉवेल को नीचे गिराता है। मान लीजिए कोई बॉक्सर है जो है बहुत ही मार खा रहा है, बहुत ही पंचेस खा रहा है, ठीक है, तो उसको रोकने के लिए, मार खाने से बचाने के लिए या आ, उसको हार स्वीकार कराने के लिए जो ट्रेनर होते थे या रेफरी होते हैं वो टॉवेल को नीचे फेंक देते हैं। जब टॉवेल को नीचे फेंकते हैं तो मैच का जो इनिंग होता है वो राउंड रुक जाता है, वो राउंड वहीं रुक जाता है और वो मार खाने से बच जाता है और अपनी हार को स्वीकार कर लेता है। तो वहीं से ये इडियम आया है थ्रो इन द टॉवल, अर्थात मैच को रोकने के लिए या अपनी हार स्वीकार करने के लिए रेफरी ने जो है अपना टॉवल नीचे गिरा दिया, अर्थात वो जो फाइटर है उसने अपनी हार स्वीकार कर ली। अगला इडियम है थ्रो वंस वेट अराउंड, जिसका मतलब होता है टू यूज़ योर पोजीशन और अथॉरिटी और power in an aggressive way in get what you want, अर्थात अपने पावर या अपने अपनी सत्ता का प्रयोग कर कर अपने फायदे का काम करना, कि, किसी और से कराना, अर्थात किसी और से अपने फ़ायदे का काम उठाना, अपने पावर या पोजीशन का इस्तेमाल करके। जैसे कि मीनिंग लिखा हुआ है, अपना काम कराने के लिए अपने अधिकार या प्रभाव का इस्तेमाल करना। थ्रो वंस वेट अराउंड, इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं कि अपने वेट को आसपास गिराना। वेट मतलब वजन, वजन मतलब क्या होता है कि किसी के व्यक्तित्व में वजन होना, हम कहते हैं ना कि इसके व्यक्तित्व में या इसके पर्सनैलिटी में बहुत वजन है। वजन मतलब कि, कि उसका जो है बहुत ही प्रभाव है, क्योंकि उसका पोजीशन या उसका स्टेटस बहुत अच्छा है, उसके उसके पास बहुत सारा पावर है, है ना। तो आप तो वेट मतलब यहाँ वेट का प्रयोग जो है किसी के प्रभाव या उसके पावर से जोड़ सकते हैं, अर्थात अपने पावर या अपने पोजीशन को आसपास बिखेरना, जिससे कि लोग जो है उनका काम कर दे। अगला है throw someone in at the deep end. इसका मतलब होता है to start doing something new and challenging without assistance, guidance और प्रिपरेशन, अर्थात बिना किसी के सहायता के या बिना किसी के सहयोग के या बिना किसी के सलाह के कोई नया काम या कोई नया चैलेंज जो है उसको एक्सेप्ट करना। हम कह सकते हैं कि शुरुआत में ही गंभीर मुद्दे मुद्दे का सामना करना। Throw someone in in at the deep end. इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, इस इडियम का ओरिजिन जो है ये पहले समझ लीजिए, इस इडियम का ओरिजिन जो है ये स्विमिंग पूल से आया है, जो स्विमिंग होता है उससे रिलेटेड है। तो स्विमिंग पूल में क्या होता है, उसमें असमान गहराई होता है, कहीं ज़्यादा गड्ढा होता है, कहीं कम होता है। क्योंकि इसलिए ऐसा इसलिए होता है कि जो मान लीजिए कोई बिगिनर है, कोई लर्नर है, तो उसको कम गहराई वाले जगह में उसको ले जाया जाता है सिखाने के लिए, ताकि वो डूबे ना। और जो एकदम ट्रेंड होते हैं वो गहरे पानी में उतरते हैं, तो गहर जहाँ गहरा होता है वहाँ पे उतरते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए कि कोई बिगिनर है स्विमर, और उसको अगर गहरे पानी में अगर छोड़ दिया जाए तो क्या होगा, वो शुरुआत में ही गंभीर मुद्दे का सामना करने लगेगा, क्योंकि भाई उस उसको तो तैरना ठीक से आता नहीं, अभी अभी वो लर्नर है। अगर शुरू में ही उसको गहरे पानी में यानी डीप एंड एकदम गहरे पानी में उसको अगर उतार दिया जाए तो क्या होगा, वो शुरुआत में ही मुसीबत का सामना करने लगेगा, क्योंकि उसको सीखना तो आता नहीं। तो इस तरह इस तरह से आप रिलेट कर सकते हैं इसकी मीनिंग को। तो शुरुआत में ही गंभीर मुद्दे का सामना करना। अगला है throw up one's cards. Throw up one's cards means होता है टू गिव अप, अर्थात हार मान लेना या टू कन्फेंस डिफीट, है ना, हार मान लेना या गिव अप कर देना। गिव अप मतलब पीछे हट जाना, परिस्थितियों से पीछे हट जाना, या किसी आ, काम को आगे करने के लिए या आ, हम कह सकते हैं हथियार डाल देना या निराश हो जाना। थ्रो अप वंस कार्ड्स, तो इसको आप ऐसा समझ सकते हैं कि मान लीजिए कि कोई कार्ड गेम है, ठीक है, तो कार्ड गेम में कोई व्यक्ति खेल रहा है, कार्ड्स खेल रहा है, ठीक है, तो उसको लग रहा है कि मैं हार जाऊँगा और उसने अपने ताश के पत्तों को फेंक दिया कि भैया मैं फेंक फाक के उसने चल, वो चल दिया भैया मैं नहीं खेलूँगा क्योंकि मैं हार जाऊँगा। तो मतलब कार्ड गेम को शुरू होने से पहले उसने अपने पत्तों को फेंक दिया और वो गेम को छोड़कर बीच से ही उठ के चला गया। अर्थात वो क्या कर लिया, उसने अपनी हार स्वीकार कर लिया कि मैं और आगे नहीं खेलूँगा, मैं सरेंडर करता हूँ। आगे है throw up the sponge. Throw up the sponge means होता है to give up a contest, अर्थात कोई प्रतियोगिता या कॉन्टेस्ट में अपना दावा छोड़ देना या उस कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट होने से पीछे हट जाना, पार्टिसिपेट ना करना, या टू एक्नॉलेज डिफीट या हार स्वीकार कर लेना। जैसे कि लिखा है हिंदी मीनिंग में, प्रतिरोध छोड़ देना या दावा छोड़ देना या हार स्वीकार कर लेना, थ्रो अप स्पंज। यह इडियम जो है यह भी बॉक्सिंग गेम से आया है। तो बॉक्सिंग में जब ट्रेनर्स या मैनेजर जो है क्या करते हैं, बॉक्सर के शरीर तथा चेहरे पर पसीने को पोंछने के लिए स्पंज का इस्तेमाल करते हैं। स्पंज, स्पंज तो आप सभी लोग जानते होंगे ना, सोख्ता जिसे बोलते हैं। तो जब उसका बॉक्सर जो है बहुत ज़्यादा मार खाता है तो ट्रेनर या इस मैनेजर क्या करते हैं, फाइट को रोकने के लिए तथा हार स्वीकार कराने के लिए स्पंज को नीचे गिरा देता है। और जैसे स्पंज नीचे गिराता है वो जो है राउंड रुक जाता है और वो जो है बॉक्सर मार खाने से बच जाता है और अपनी हार स्वीकार कर लेता है। तो थ्रो अप द स्पंज मतलब होगा कि अपनी हार स्वीकार कर लेना या किसी प्रतियोगिता में भाग लेने से पीछे हट जाना। अगला है thumb one's nose. Thumb one's nose means होता है to show a lack of respect towards someone और समथिंग, अर्थात किसी वस्तु या किसी व्यक्ति के प्रति जो है दया, रिस्पेक्ट का भाव, अर्थात नम्रता या विनम्रता का भाव जो है दिखाने में कमी करना, अर्थात किसी के प्रति विनम्रता का भाव ना प्रकट करना, या कह सकते हैं किसी चीज़ का मजाक उड़ाना। किसी का अगर रिस्पेक्ट नहीं करेंगे तो क्या होगा, उसका मजाक उड़ाएँगे। तो थंब वंस नोज, इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि जब आपने देखा होगा बचपन में, आप लोगों ने भी किया होगा कि बच्चे जो है एक दूसरे को चिढ़ाते हैं, चिढ़ाने के लिए क्या करते हैं, अपने थंब को, अपने अंगूठे को नाक के पास ऐसे रखते हैं और इसको फिर हिलाते हैं और इसको चिढ़ाते हैं हम लोग। तो ऐसे नाक के पास उंगली दिखा के फिर जीभ को निकालते हैं, फिर जीभ को निकाल के हम चिढ़ाते हैं ना, तो अपने अंगूठे को नाक पे रख कर जीभ निकाल कर किसी को चिढ़ाना, अर्थात किसी का मजाक उड़ाना। इस तरह से आप मीनिंग को रिलेट कर सकते हैं। अगला है tie the knot. Tie the knot means होता है टू गेट मैरिड या विवाह करना। तो टाई द नोट, तो विवाह में क्या होता है, विवाह जब हम फेरे लगाते, जब दूल्हा दुल्हन फेरा लगाता है लगाता है तो क्या करते हैं, उन दोनों के गांठों को, उनके कपड़ों के गा कपड़ों को जो है बाँध दिया जाता है, उनके कपड़ों में गांठ लगा दी जाती है, अर्थात गठबंधन करना। टाई द नोट मतलब गठबंधन करना, गेट मैरिड। अगला है till the cow, till the cows come home. Till the cows come home means होता है for a very long time, अर्थात बहुत लंबे समय तक। इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं, जो काऊ होती हैं बहुत ही सुस्त या आलसी टाइप की या बहुत ही आराम पसंद जानवर है, ठीक है। अगर गाय को आपने या गाय को चराने वाला जो, जो जुगाला है, ठीक, वह अगर उसको छोड़ देता है जंगलों पे कि जाओ तुम चढ़ के आओ, तो वह वापस आने बहुत समय लगाएगी क्योंकि बहुत सुस्त होती है। अर्थात अगर गाय को अगर चरने के लिए जंगलों में छोड़ दिया जाए या घास के मैदान में छोड़ दिया जाए तो वापस आने में बहुत समय लगाएगी। अगर सुबह को छोड़ेगा तो शाम को आएगी, अर्थात उसको वापस आने में बहुत लंबा समय लगेगा। तो इस तरह से आप रिलेट कर सकते हैं इसकी मीनिंग को, जिस तरह से गाय को वापस आने में बहुत समय लगता है, अर्थात बहुत लंबा समय लगता है। तो till the cows come home मतलब होगा बहुत लंबे समय तक या for a very long time. अगला है टाइम एंड अगेन। इसका मतलब होता है to be repeated very often, अर्थात बार बार। तो इसको तो आप शब्दों से ही समझ सकते हैं, अगेन, टाइम एंड अगेन, अर्थात समय बार बार, किसी समय का, किसी समय को बार बार दोहराना, अर्थात किसी चीज़ को जो है हर बार जो है दोहराना, रिपीट करना, टाइम एंड अगेन यानी हर टाइम हर बार। अगला है tip of the iceberg. Tip of the iceberg means होता है to only know a very small small part of the problem, ताकि समस्या का बहुत ही छोटा हिस्सा जानना, या हम कह सकते हैं कि किसी बड़ी समस्या का सिर्फ शुरुआती अंश। तो इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, और टिप ऑफ द आइसबर्ग, तो जो ग्लेशियर होता है या समुद्र है, तो समुद्र में जो आइस के आइस का जो टुकड़ा होता है जब पानी में तैरता है तो उसका कुछ हिस्सा ऊपर दिखाई देता है, लेकिन जो बड़ा वाला हिस्सा है वो नीचे रहता है। तो ये ऊपर से देखने में बर्फ़ का टुकड़ा जो है, जैसे मान लीजिए पानी में तैर रही नदी में, इधर से कोई शिप, मान लीजिए कोई शिप आ रही है, है ना, मान लीजिए कोई शिप आ रहा है और उसको दिखाई दे बर्फ़ का टुकड़ा है यहाँ पे, तो उसको लग रहा है कि छोटा सा बर्फ़ है, लेकिन उसके नीचे जो है इस छोटे से हिस्से के नीचे बहुत बड़ा एक बर्फ़ नीचे है। तो मतलब ये, ये जो बर्फ़ है इस शिप के लिए क्या मुसीबत है। वैसी मुसीबत जो है उसको बहुत हल्की दिखाई दे रही है, लग रहा है कि ये कम समस्या है, लेकिन अगर उसके पास जाकर अगर इस शिप, ये शिप अगर इस बर्फ़ से टकरा जाए, जैसे कि टाइटन टकरा गई थी, तो क्या होगा, शिप जो है टूट फूट जाएगा और वो डूब सकता है, ठीक है ना। तो ये बर्फ़ क्या है, एक ऐसी मुसीबत है जो कि शुरुआती तौर पर बहुत ही छोटी दिखाई दे, लेकिन वास्तव में बहुत बड़ी है, क्योंकि क्योंकि कैप्टन को नहीं मालूम है कि उस बर्फ़ का जो निचला निचला हिस्सा कितना बड़ा है या उस पानी नीचे कितना बड़ा बर्फ़ का टुकड़ा है, क्योंकि दूर से देखने में बहुत छोटा लग रहा है, लेकिन असलियत में वास्तव में वो बहुत बड़ा बर्फ़ का टुकड़ा है जो कि बहुत बड़ी समस्या है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि किसी बड़ी समस्या का सिर्फ शुरुआती अंश दिखाई देना और उसकी वास्तविकता कितनी बड़ी है उस मुसीबत की ये पता ना होना। मतलब कोई समस्या है जो दूर से दिखाई देने में वो छोटी लगती हो, लेकिन वास्तव में वो बहुत बड़ी समस्या है। अगला है to a T. To a T means होता है इन एन एग्जैक्ट मैनर या पूर्ण रूप से। तो टी क्या होता है, जो गोल्फ गेम होता है, तो गोल्फ गेम में जो टी होता है जिसमें आप गोल्फ के बॉल को रखते हैं ऐसे, फिर यहाँ से जो है स्टिक से हम फिर क्या करते हैं, इस गोल्फ के बॉल को हिट करते हैं और इसको फिर जहाँ एम तक, इसके लक्ष्य तक पहुँचाते हैं। तो टू आर टी अर्थात टी तक, मतलब इस, इस टी से लेकर जो है बॉल जहाँ तक जाएगी वहाँ तक। तो टी से लेकर इसके मान लीजिए ये होल तक इस बॉल को ले जाना है, तो इस टी से होल तक अर्थात पूर्ण रूप से यहाँ हिट करेंगे, इस होल में जाएगा बॉल ये। या इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, जो इंग्लिश अल्फ़ाबेट होता है ए से जेड तक, तो टू या जेड, जेड तक ना कहकर टी तक कह सकते हैं, मतलब ए से लेकर टी तक पूर्ण रूप से। अगला है to all intents and purposes, इसका मतलब होता है इन एवरी प्रैक्टिकल और फंक्शनल सेंस या ऑलमोस्ट कंप्लीटली, अर्थात हर दृष्टिकोण से।
हर दृष्टिकोण से ऑलमोस्ट कम्प्लीटली, मतलब हर तरह से या हर प्रकार से कोई काम करना, चाहे कैसी भी कंडीशन हो। तो इंटेंट मीन्स क्या होता है? इरादा, और पर्पसेस मीन्स होता है उद्देश्य, अर्थात हर इरादे से या हर उद्देश्य से। अगला है टू बी टेकन अवेक, इसका मतलब होता है सरप्राइज्ड और कंफ्यूज्ड बाय समथिंग अनएक्सपेक्टेड, अर्थात ऐ-, ऐसा सरप्राइज मिलना या कंफ्यूजन का ऐसा कंडीशन जिसके बारे में एक्सपेक्ट ना किए हो, मतलब जिसके बारे में सोचा भी ना गया हो, ऐसा आश्चर्यचकित होने वाला जो घटना या कंफ्यूजन वाली घटना जिसके बारे में किसी ने कल्पना भी ना की हो, या हम कह सकते हैं कि आश्चर्यचकित होना। टू बी टेकन अवेक, तो इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं कि जब कोई व्यक्ति आश्चर्यचकित हो जाता है, शॉक हो जाता है, तो क्या उछल पड़ता है और उछल के पीछे की ओर चला जाता है, है ना। जैसे कि मान लीजिए कोई व्यक्ति जा रहा है, जा रहा है और उसके आगे पैर के नीचे जो मान लीजिए कोई स्नेक आ गया तो चौंक जाएगा, शॉक होकर उछल के पीछे चला जाएगा, करे तो सांप आ गया है। तो टेकन अवेक, अवेक, अवेक में पीछे की ओर, टेकन अवेक अर्थात पीछे की ओर ले लेना, यानी अपने शरीर को पीछे की ओर ले लेना। तो ऐसा कब होता है? जब कोई व्यक्ति शॉक हो जाता है या सरप्राइज हो जाता है, तब वो ऐसा करता है। तो to be taken aback means होता है आश्चर्यचकित हो जाना, अर्थात अपने आप को उछल के पीछे की ओर ले लेना। अगला है to be, uh, to one's heart's content, इसका मतलब होता है टू गेन फुल सेटिस्फैक्शन, अर्थात पूरी तरह से संतुष्ट होना, पूरी संतुष्टि भर। टू वंस हार्ट्स कंटेंट, यहाँ कंटेंट का दो अर्थ है, एक कंटेंट मीन्स होता है कि ए, सामग्री, और दूसरा कंटेंट मतलब वह संतुष्ट। तो टू वंस हार्ट संतुष्ट, अ, कंटेंट अर्थात किसी को जो है अपने दिल से संतुष्टि मिलना, हृदय से संतुष्टि मिलना, अर्थात पूरी संतुष्टि भर। अगला है टू पिजन होल, इसका मतलब होता है to a small compartment for papers या letters etcetera in an bureau. Bureau means या मेज, अर्थात किसी मेज में कोई छोटा सा कंपार्टमेंट या ड्रॉवर होना, छोटा ड्रॉवर जिसमें हम पेपर या डॉक्यूमेंट वगैरह रखते हैं। या टू क्लासीफाई या किसी चीज़ को वर्गीकृत करना या कैटेगराइज करना, अर्थात अलग-अलग हिस्सों में बांट देना। या to put aside and ignore, या किसी चीज़ को किनारे रख देना, दरकिनार कर देना या उसको नज़रअंदाज करना।
जैसा कि हिंदी में दिया हुआ है, छोटे जगह में बहुत सारी चीज़ों को ठूस ठूस कर भर देना या वर्गीकृत करना या अनदेखा करना। To pigeon hole, pigeon means कबूतर, होल मीन्स छेद, अर्थात पिजन का, पिजन के रहने वाला होल। तो पिजन जो होता है कबूतर, वो छोटे से होल में रहता है और इस छोटे से होल में अगर हम बहुत सारी चीज़ों को ठूस ठूस को भर देंगे तो क्या कहेंगे कि छोटी सी जगहों पे हमने बहुत सारी चीज़ों को भर दिया। तो टू द पिजन होल मतलब बहुत छोटा स्थान होना या और उस छोटे से स्थान में बहुत सारी चीज़ों को ठूस के भर देना। अगला है to the letter. To the letter means होता है exactly as something is written और इंस्ट्रक्टेड, अर्थात जैसा कि लिखा गया है उसी तरह का, उसी तरह से बताना, या with attention to every detail, अर्थात कोई डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट है उसमें जो भी डिटेल दी गई है या जो चीज़ लिखी हुई है उस पर अमल करना। हिंदी मीनिंग इसका देखें तो अक्षरशः या पूर्णतः, टू द लेटर अर्थात लेटर यानी अक्षर, अर्थात अक्षरों से जो लिखा हुआ है उसी चीज़ को जो है, अ, सच मानना या उस चीज़ पर अमल करना जैसा कि लिखा या बताया गया है। ओके फ्रेंड्स, आज का इडियम फ्रेज यहीं तक रखते हैं। इसका नेक्स्ट पार्ट आपको बहुत जल्द मिल जाएगा। तो इसके नेक्स्ट पार्ट का नोटिफिकेशन पाने के लिए और अपडेट्स पाने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा और हमारे इस सेशन को लाइक करिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिले कि मैं इस सेशन को इस तरह से कंटिन्यू रखूँ, और अपने दोस्तों को शेयर करिए ताकि ज़्यादा लोगों को इसका बेनिफिट मिल सके। Okay friends, thank you for watching.